हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। दोस्त हम बात करेंगे एक इम्पॉर्टेंट जानकारी के बारे में। जैसा कि दोस्त आप सभी लोगों को पता होगा, एग्जामिनेशन आपका कल है, तो वहाँ पे दोस्त question paper को आप कैसे फिल करेंगे उसके बारे में दोस्त मैं यहाँ पे डिटेल से बताऊंगा। वीडियो दोस्त एंड तक देखिएगा ताकि आपको सभी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। दोस्त सबसे पहले आपको क्या करना है, वहाँ पे नाम को फिल करना है। जो भी आपको नाम हो वहाँ पे आप क्या करेंगे, नाम को फिल करेंगे question paper में, ठीक है। उसके बाद दोस्त यहाँ पे सेंटर कोड, आपका सेंटर का नाम और सेंटर का कोड यहाँ पे लिखने को आएगा, जो कि आपको एडमिट कार्ड में दिया होगा, या आप जहाँ पे एग्जामिनेशन देने जाएंगे वहाँ पे आपको बताया जाएगा कि आपको वहाँ पे कोड क्या भरना है, ठीक है। उस कोड को आप भरेंगे। उसके बाद नो नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, आपको अनुक्रमांक अर्थात रोल नंबर भरना है। आपको जो भी आपका एडमिट कार्ड में रोल नंबर है उसको आप यहाँ पे फिल करेंगे। फिर उसकी जो हिंदी में यहाँ पे हिंदी फिल करेंगे, हिंदी में उसको लिखेंगे। सबसे पहले ऊपर आपको अनुक्रमांक नंबर में लिखना है, फिर आपको यहाँ पे शब्दों में लिखना है, ठीक है। इसको लिखने के बाद आप यहाँ पे कक्ष संख्या को भरेंगे। जो, जो भी आपका कक्ष संख्या होगा, जो भी एंट्रेंस एग्जाम जहाँ पे देने जाएंगे वहाँ का एक कक्ष संख्या होता है, कोड होता है, उसको आपको फिल करना है। उसके बाद वहाँ पे कक्ष निरीक्षक आपको साइन करेगा। इसके बाद दो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ पे आते हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको बहुत ज़रूरी होती हैं जो कि वहाँ पे देखने योग्य होती है। तो सबसे पहले जांच करना है कि ओ एम आर उत्तर पत्रक संख्या, ठीक है, उत्तर पत्रक संख्या जो आपको ओ एम आर सीट मिली है वो आपसे question paper से मैच खा रहा है या नहीं, इसका आपको मिलान करना है। फिर दोस्त आ जाना है ओ एम आर सीट पे। तो सबसे ओ एम आर सीट को भरने के लिए निर्देश यहाँ पे दिया हुआ है जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे दोस्त बताया गया कि अनुक्रमांक प्रवेश परीक्षा केंद्र का नाम की प्रविष्टियाँ सभी को बाल पेन से भरें और प्रविष्टि तीन चार पाँच के आयताकार खानों में गोलों को बाल पेन से भरे। जैसा कि दोस्त मैंने आपको इसके पहले एक वीडियो बनाया था कि ओ एम आर सीट को कैसे भरें, ठीक है। इसमें दोस्त हम कुछ चीज़ें आपको वहाँ पे नहीं बता पाए थे जो कि यहाँ पे बताएंगे। तो सबसे इम्पोर्टेंट तरीका ये होता है कि आपको ओ एम आर सीट को गोला कैसे बनाना है, जो आपका सही तरीका है। यहाँ पे देखिए आप चार ऑप्शन दिया है, चार गोले आपको बने होंगे। ए ऑप्शन के नीचे A B C D C में आपको गोला बनाने हैं तो आपको इस तरीके से गोला बनाएंगे जैसा कि दिया हुआ है। आप इस तरह के कदाप प्रयोग नहीं करेंगे जैसे उसमें टिक लगा दिया या आधे गोले बना दिया या पॉइंट कर दिया, तो ऐसा वहाँ पे बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि जो आपकी O M R sheet check होती है वो आपकी मशीन द्वारा होती है, ऑटोमेटिक चेक होती है, इसलिए आपको वहाँ पे विशेष ध्यान रखना है, आपको पूरे गोले बनाने हैं वहाँ पे, ठीक है। अगला दोस्त यहाँ पे आपको बात रखने योग्य ये है कि उत्तर चार्ट दो प्रतियों में होगा, जो आपका ओ एम आर सीट होगा वो दो प्रति में होगा, एक तो आपको जमा करने हैं, एक आप अपने साथ ले जा सकते हैं। तो भरने से पहले दोस्त इसको आपको देखना है कि दो प्रति है या नहीं, कि जिससे अगर हम आप ऊपर भर रहे हैं तो नीचे आपका सही प्रकार से वहाँ पे छप जाए। वो आपका कार्बन कॉपी लगा होता है जिसमें आपको दोबारा से फिल नहीं करना होता है। लास्ट में जब आप जमा करने लगेंगे ओ एम आर सीट को, तो आप क्या करेंगे, उसको दोनों को अलग करेंगे, एक को आप जमा कर देंगे और एक अपने पास ले जाएंगे। तो इन्फॉर्मेशन दोस्त बस इतनी ही थी कि आपको ओ एम आर सीट में गोले कैसे बनाने हैं और आपको प्रश्न पुस्तिका को फिल कैसे करना है। तो आशा करते हैं दोस्त इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा दोस्त वीडियो को लाइक करिएगा। जितने लोग चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।